जय हिंद फ्रेंड्स एंड नमस्कार viewers. Hello and welcome in my YouTube channel with the motivational videos. Hi, Pankaj Kumar here. Let's begin with the motivational quotes of the day. If you fail, is it really a failure? Elizabeth Blackburn का यह कथन न जाने कितनी सच्चाई को लेकर के सामने आकर के रख देता है। ये मैं बता देना चाहता हूं, Elizabeth Blackburn को चिकित्सा के क्षेत्र में विश्व का सबसे बड़ा पुरस्कार नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया 2009 में। उनका यह कथन न जाने कितनी सच्चाइयों को और कितने युवा पीढ़ियों के लिए बहुत ही प्रेरणादायक साबित होगा। विचार करिए, if you fail, is it really a failure? यदि आप असफल हैं तो क्या यह वास्तव में आप असफल हैं? नहीं, गलती आपकी इतनी सी है कि आप अपने आप को फेल मान लिए हैं। सबसे बड़ी गलती यही आपकी है। अगर इसी में अगर आप सुधार लाइए, बता रहा हूं आप ना, ऐसा बदलाव ला करके दिखा देंगे। Education areas in change in the world, शिक्षा के क्षेत्र में बहुत ही महत्वपूर्ण परिवर्तन ला देंगे। और वो चाहे कोई भी प्रोफेशन हो, उस प्रोफेशन के क्षेत्र में आप बिल्कुल बदलाव ला देंगे और सभी के लिए प्रेरणादायी साबित हो जाएंगे। अपने अंदर जो है जहन से और अपने इस माइंड से बिल्कुल ये ध्यान दीजिए कि आप असफल नहीं हैं, अपने आप को असफल समझते हो। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए मैं बता देता हूं, तुमने किसी से कह दिया कि मैं आईएएस बनना चाहता हूं, मैं डॉक्टर बनना चाहता हूं, मैं इंजीनियर बनना चाहता हूं, अदर्स जितने भी प्रोफेशन हैं आपने बता दिया लोगों को। जानते हो सबसे बड़ी गलती करते हो, Hidden, Hidden Talent, हिडन। अगर आपके पास टैलेंट है, हिडन करके रखो, अपने ड्रीम को किसी को भी मत बताओ, नहीं तो मजा लेने वाले बहुत ज्यादा मजा लेंगे। और उन मजा वालों लेने वालों लोगों को मैं ये चेतावनी देता हूं, तुम आज उस युवा का मजा ले रहे हो, मजाक उड़ा रहे हो, एक दिन तुम ही जाकर के उस युवा को बधाई दोगे कि congratulation on your success, your profession. पहली बात तो सबसे बड़ी बात ये आती है, जो हमारे युवा लोग हैं वो जो है एक असफल व्यक्ति आता है, उनको कहता है कि तुम आईएएस बनना चाहते हो, उनके मन को वहीं तोड़ता है, जबकि वो अनपढ़ है, पढ़ा लिखा नहीं है। आपके सामने कह दिया कि तुम नहीं कर पाओगे, क्या यार कितने दिन से तैयारी कर रहे हो, अभी तक कुछ किए नहीं। हाँ? जानते हो वो ऐसा क्यों कहता है? वो आपका मजाक उड़ाता है। वास्तविक बात पकड़ो, वो आपको अंदर से डिमोटिवेट कर देता है। इस चीज को जिस दिन पहचान गए ना, सफल होने से कोई नहीं रोक पाएगा। हिडन रख कर, अपने टैलेंट को हिडन रख करके रखो, ज्यादा सीरियस भी मत बनो। सीरियस बनोगे तो सबके नजर में आ जाओगे। नात, रिश्तेदार, गांव, तमाम जितने तुम्हारे अदर्स वैसे मित्र, नकारात्मक विचार के मित्र होंगे, वो सब तुम्हारे पीछे पड़ जाएंगे और तुम्हारी जिंदगी बर्बाद करके रख देंगे। इसीलिए अपने टैलेंट को हिडन करके रखो और असफल मत सोचो अपने आप को। तुम्हें अंदर बहुत शक्ति है, एक ऐसी शक्ति है जिसके द्वारा तुम वास्तव में पूरी दुनिया को बदल करके रख दोगे। अपने आप को पहचानो। जो मैंने अभी ये कोटेशन आपके सामने रखा Elizabeth Blackburn का, समझो अपने आप की महत्व। ये मजाक उड़ाने वाले मजाक उड़ाते रहेंगे, क्योंकि वो, वो क्या जाने आईएएस का सिलेबस, हाँ, वो क्या जाने नीट का सिलेबस, वो क्या जाने आईआईटी जेई का मेंस एंड एडवांस का सिलेबस, उन्हें कुछ पता ही नहीं है। चल देते हैं तुम्हें जज करने। दूसरों को जज करने से पहले स्वयं अपने आप को जज करना सीखो। लोग अपनी गलतियां नहीं पकड़ते, लेकिन दूसरों की गलतियां के लिए जज बन जाते हैं। और वास्तव में जो समझदार होगा ना, वो यही समझेगा कि बहुत बड़ा मूर्ख है। अपने अंदर ये लो कि अगर एक चीज और बता दे रहा हूं, ध्यान देना इस पर बात पर, अगर तुम्हारी आलोचना और तुम्हारा हंसी, तुम्हारा मजाक उड़ाया जा रहा है, तो तुम जान लेना सबसे बड़ा यही रहस्य है कि तुम सफल होने के धीरे-धीरे सफलता की सीढ़ी के तरफ अग्रसर हो रहे हो। ये चीज ध्यान दे लेना, यही सबसे बड़ी निशानी है। अरे करो मेरी आलोचना, मजा आती है, करो मेरे बुराई, मजा आती है। जो समझदार होगा वो बहुत अंदर अंदर, जो लड़का समझदार होगा वो मजा लेगा, और तुम बुराई करते रहो। और वो जो बुराई करने वाले होते हैं, पता है, वो एक गलती करते हैं। आज मैं बता दे रहा हूँ, ये सीक्रेट कोई जल्दी बताता नहीं, कोई मोटिवेशनल स्पीकर। जो मजा लेते हैं ना, वो तुम्हारे पीछे पड़ करके अपनी लाइफ खराब कर देते हैं और अपना समय बर्बाद करते हैं। अपना टाइम और अपना टाइम किसी को मत दो, तुम समझो, और उसी व्यक्ति को दो जो तुम्हारे लिए महत्वपूर्ण, तुम्हारे जिंदगी में परिवर्तन कर दे पूरे विश्व में। ऐसा बात समझो अपने आप के महत्व को। यही तुम है, समझते नहीं हो। ध्यान दो इस चीज को।
और वो लोग अपना टाइम आपके चक्कर में पड़ के खराब करते हैं और प्लस क्या बोलते हैं, और समझ नहीं पाते कि मेरा समय जा रहा है। अपना टाइम किसी को मत देना और अपने ड्रीम को किसी को मत बताना, उसे हिडन करके रखना। बार बार मैं ये कह रहा हूँ, हिडन करके रखोगे तो जब सफल होगे ना तो अपने पास तुम्हारी ये खामोशी पूरे सफलता का डंका बजा देगी पूरे भारत में। भारत ही नहीं विश्व, अपितु विश्व की बात कर रहा हूं। मैं कहता हूं जो करेगा वही बनेगा। और एक कोटेशन और बहुत फेमस है, मैं आपको बता दे रहा हूं, जो है यह कथन जो है सैमुअल बेकेट के द्वारा कहा गया है। इन्हें Nobel Prize in Literature उन्नीस सौ उनहत्तर में सम्मानित किया गया। उन्होंने कहा था, ever tried ever failed, no matter try again, fail again, fail better. सोचो कितना मोटिवेशन यह कोट्स आपको देता है, यह कोटेशन। एवर ट्राइड, हमेशा कोशिश करते रहो, सदैव प्रयास करो, ट्राई करो, कोशिश करो। एवर फेल्ड, असफल होगे, असफल होगे, कोई दिक्कत नहीं। नो मैटर, कोई बात नहीं। ट्राई अगेन, फिर से कोशिश करो। फेल अगेन, फिर दोबारा फेल हो। Fail better, fail ही बेटर होना है, क्योंकि आप एक्सपीरियंस सीखते हो और एक्सपीरियंस सीखने के बाद इतना मजबूत होगे ना कि अपने क्षेत्र में परिवर्तन कर दोगे पूरे इंडिया में। ये ध्यान देना, तो इस बात पर भी ध्यान दो। एक कोटेशन और है, मैं आपको बता देना चाहता हूं, और यह जो है नोबेल, Nobelaurate अभिजीत बनर्जी की वाइफ, यानी एक तरीके से हम लोग कह सकते हैं कि हमारे भारत की हैं, तो हम लोग भाभी भी उनको कह सकते हैं। उन्हें, उनका नाम है Esther Duflo, अभिजीत बनर्जी की वाइफ है, नोबेल, Nobelaurate दोनों लोग को साथ में किया गया था, Nobel Prize in Economic Sciences 2019। उन्होंने कहा था, I knew I wanted to change something in the world. मैं जानती हूं कि मैं पूरे विश्व में कुछ ना कुछ परिवर्तन ला सकती हूं। अपने अंदर ये ठान लो, तुम परिवर्तन जरूर ला दोगे। सोचो, बता रहा हूं, women very, the women have very important role in the world. लड़कियां भी समझे अपने आप को, वो उनका महत्वपूर्ण बहुत स्थान है पूरे विश्व में। तो अपने आप को कभी ये ना सोचे कि मैं जो है कमजोर हूं, सक्सेस नहीं हो सकता। अपने अंदर एनर्जी लाएं और ये वीडियो उन सभी लोगों को फॉरवर्ड करो जिन्हें लगता है कि मैं असफल हूं, ताकि ये वीडियो देख करके उनके अंदर मोटिवेशन आए, एक अलग प्रकार की ऊर्जा आए, जिससे वो अपने अंदर उन सभी युवा पीढ़ियों के लिए मैं चेतावनी दे रहा हूं, अभी भी समय है, अपने आप को सुधार लें, वरना ये जारी सारी जितनी लौंडियाबाजी करते हो ना, सब लौंडियाबाजी अंदर चली जाएगी। पढ़ना, अपना टाइम अच्छे चीजों में व्यस्त करो, सब लौंडियाबाजी निकल जाएगी। तो पुनः जो है अपने आप में अंदर बदलाव लाओ, अपने, अपने में परिवर्तन लाओ, किसी दूसरे का मत देखो। तुम अपने आप बदलाव लाओगे तो तुम्हारे पीछे सारी दुनिया आएगी।
तो thank you everyone again my all viewers. जो है subscribe, like, share and press the bell icon my YouTube channel. मैं इसी तरीके के वीडियो आपको लाता रहूँगा और ये वीडियो उन सभी लोगों को फॉरवर्ड करो जो अपने आप को कमज़ोर सकते हैं, कमोर, कमज़ोर समझते हैं, वीकनेस, ताकि वो सफल हों और उनके अंदर एक अलग प्रकार की ऊर्जा आए। इसी के साथ मैं कहते हुए फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में। जय हिंद, जय।